अगर आपके पास भी कोई भी ट्रेक्टर है जिसका आप इस्तमाल क्रिसी में या अपने बिजनस के लिए मतलब ट्रोली लगा अगर के करते हैं तो कैसे आप घर वैठे खुझ से अपना ट्रेक्टर का इंस्वरेंस कर सकते हैं वो मैं आपको इस वीदियो में बताऊंगा तो आपको पता होना चाहिए कि आप जो इंस्वरेंस करने जा रहे हैं वो फर्स्ट पार्टी करने जा रहे हैं या थर्ट पार्टी करने जा रहे हैं मतलब दोनों में अगर आपको पता है तो ठीक है नहीं तो मैं बता जाता हूं फर्स्ट पार्टी में आपका गारी कवर नही होता है मतलब यह है कि अगर आप फर्स्ट पार्टी लेते हैं और आपके गारी का कुछ accident होता है चोड़ी हो जाता है तो insurance company आपको पैसे देगी उसके बदले चाहे अगर कुछ accident होता है तो जो नुकसान होगा या जो मरमत में पैसा आएगा उसके पैसे देंगे या जो है जो अगर पुड़ा नश्ट हो जाता है तो जो आई डी भी बहलू होगा वह आपको पुड़ा पैसा देती इंसुरेंस company लेकिन अगर थर्ड पार्टी लेते हैं तो आपको कोई भी क्लेम नहीं मिलता है आपकी गाड़ी का लेकिन हाँ आपकी गाड़ी से अगर किसी का समान नश्ठ होता है या किसी का गाड़ी का नश्ठ होता है या किसी का कुछ भी नुकसान होता आपकी गारी से एक्सिडेंट में तो इसको पैसा देगी आपको कुछ नहीं देगी डोनों में समझ में आ गया थाट पाटी का लोग ज़ादा इसलिए भी करते हैं कि पुलिस वाले जो है इसके लिए फहाइन नहीं करते हैं मतलब इन्स्रेंट के लेगर रहें आपके पास थाट फहाइन नहीं करेंगे क्योंकि आपके इंस्वरेंस कॉपी है तो कम सकम मीनमम जो है थार्ड पार्टी मेंडेटी होता है और बहुत सारे लोग इसलिए करते हैं कि पहला पुलिस से बाज आते हैं दूसरा यह सस्ता होता है लेकिन वही घाटा यह होता है कि अगर कभी एक्सिडेंट हुआ उनकी गारी को तो उनको को क्लियम नहीं मिलता है अब दोनों में आप अंतर समझ गए दोनों में से जो आपको करना है वह पहले मैंड मेकप कर लो दूसरा आपके पास आपका आर्सी की या इंस्वरेंस कोपी पिछले बाला हूना चाहिए चलिए अब आपको पास आपके आर्सी है मतलब गारी का लिए या तो आपको हमारे इस वेपसाइट पर आजाना है इस वेपसाइट का लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा तो वहां से आप डाइट इस वेपसाइट पर आ सकते हैं और यहां पर आपको देख सकते लिखा कमर्सियल इंस्वरेंस ऑनलाइन इस के पर क्लिक करना है तो यहां पर सबसे पहले नाम लें ड है किसको हो WhatsApp जिन संवरेंस को तब तक तक आपके नाम से गारी नहीं होता तब तक आपके नाम से इंस्वर होता है तो वैलेड नहीं माना जाता है इसलिए उसी के नाम से आपको इंस्वरेस करना है जिसके नाम से गारी का आर्सी है चलिए मैं यहाँ पर देता हूं नाम चलिए मान लोगी कि मैं एक विजय ही ऐसे देता हूं और यहां पर मोईल नमबर आप कोई भी दे सकते हैं इसमें कोई इशु वाली बात नहीं है किसी का भी दे सकते हैं कोई जुरूत नहीं कोई आर्सी में लिंक होगा है कोई भी आप दे दो उससे कोई लेना देना नहीं है और उसके बाद कंटीनिव पे किलिक करते ह नहीं इस तरीके से आज आता है तो यहां पर आपको दो चीजों पर ध्यान देना है यह यह वाला है did जो खीद उतने वाला होता है तो अगर आप वाला है जिस से आप समान होते हैं लग काम करते हैं समान भर्ली बढाया कर ले जो जो लोग कोुछेख़ लगा लगा कर लो चुनेंगे अगर किसी भी सिज़ को गलती ये स्लेक्ट कर लेते हैं तो पुलिस वाल आपको पकर लेगा तो वैलेड नहीं माना जाएगा और आपको जो है उसके लिए फाइन हो जागा तो इसलिए दोनों चीज सब्धानी से जो आपको है वही चुने अब माली जी के चली मैं यहाँ पर एगरी केल्चर के लिए कर रहा हूं तो एगरी केल्चर यह ट्रेक्टर है तो मैं यहाँ पर महिंद्रा जो है अबल देख सकते हैं पहला यह option आया है यह चुन लेता हूं अगर कोई company यहाँ पर नहीं है तो आपको क्या करना है यहाँ पर लिखा हुआ है इस पर किलिक करना है तो यहाँ पर आपको सारे company जितने भी company जो है ट्रेक करेंट कहा जा रहा है अब मूडल कहां लिखा रहता है वह भी आपके आर्सी पहले अ तीना यहाँ चीज आपको यहां पर लिखना है चलिए मैंने अनोना पर प्लस लिखा हुआ है तो वह चीज़े आपको यहां पर देखने को मिल जाएगा इसी तरीके से सारा जो है आपको इसमें वेरियंट देखने को मिल जाएगा बिल्कुल सही वेरियंट चुन लेना है चले मैं चुन लिया हूँ यह वाला और उसके बाद यहां पर वेरियंट कहा जा रहा है और वेरि करते हैं तो पूछा जाता है कि registration कि साल का है है अब registration के लिए आप आर्ची पर आएंगे और यहां पर देखेस कि लिखा हुआ है कि date of registration 29 December 2014 लिखा हुआ है चले मैं 2014 जो है यहां पर चुन ले रहा हूं date जो है आगे पूछए का insurance करते वक्त हो यहां पर देंगे तो यहां मैंने 2014 दे दिया है अब यहां पर RTO कहा जा रहा मतलब क्या है कि गारी का नंबर है वो क्या है यहां गारी का नंबर जो है यहां पर दिया हुआ है तो मैंने यहां पर हाइड कर दिया है क्योंकि किसी की चीज में आपको नहीं दिखा सकता है तो इसलिए मेरे पास है तो से खुल जाएगा अब आपसे यहां पर पूछा जा रहा है कि जो आपका पिछला फोलोसी था वो कब एक्सपायर हुआ है वह आपको बताना है अगर आपको नहीं पता तो आपको नीचे में देख सकते लिखा हुआ है यह वाला चुन लेना है और जाब इस पर किलिक करेंगे तो पूछा जाया है कि कब आपका कितना दिन लगभग हो गया है अगर आपको नहीं पता है तो आप सिंपल सा यहां पर क्या करो यह वाला जो है देख सकते है एक्सपायर मोर दन 90 डे एगो यह वाला आपको लास्ट व चुन लेंगा कुछ लोगोगा पीछे होगा तो यहां पेपी जा सकते हैं कि हम अगस्ट में ही यह वो गया तो आप इस तरफ में आपके और ट्रवर कर देंगे चलिए मेरा मालोकि मैं इसका कर रहा हूं और नॉंबर में है तो नॉंबर में मैं आठ नॉंबर इसको चुन जिसके बाद कहा जाएगा कि क्या आप किसी भी तरीक क service जो आपका था उस से को ई किलेंग Megliam अपने लिया तो अगर आपने क्वी के में लिया होगे और यहां ना ही लिया है चलिए नहीं लिया है तो यहां पर करेंगा वगर आपने ली aider होगा यूस करेंगे चले में नो करदेता हूं आपने देख सकते हैं कि यहां पे दो लिखा हुआ एक यह दो नहीं है मतलब सिर्व फार्ट पार्टी होता है अब की स्मिल्द कबरने में दूबारा मैं यहां बताउए लेकिन नीचे आप देखेंगे तो यहां दो लिखावा दो पैकेज प्लान यह देख सकते है इस पे अब पैकेज प्लान है मतलब कि इसमें जो है इनकी गारी कवर होगा लेकिन इंस्वरेंस का जो रेट देखेंगे तो फॉर्ट पाटी में यह मात आथ हजार तीनसों चालिस रुपे का है और अब जब फॉर्ट यह सिकेंड करना है यह आपको डिसाइड करना है जो भी चाहिए अब फाइस पाटी करेंगे तो यह पर एक चीज़ और यहां पर लिखा रहता है कि आईडी वहलू आपका कितना है आप मान लिजिए कि आपका आईडी भी वहलू दो लाग 37650 रुपे यहां पर लगाया ग नहीं लेगा तो होता है यहां पर उपर में द см fine लिख़ेक नहीं ncv जो है कितना परशेंट आपका पिछले साल था और आपको यहां कुछ ले लेता है लेकिन आप मालेजिए कि पिछला इंस्वरस इनका मैं चेक करूंगा तो उसमें लिंखा हो और इसको अपडेट कर दूंगा तो यहां इस तरीके से अपडेट हो जागा तो जो भी आपको यहां पर ध्यान से अपडेट करना है और यहां करने के बाद अब आपको यहां पर कुछ एड़न चीजे होता है कि मतलब जो गारी का ओनर है या जो ड्राइवर है उसका इंस्वरंस कुछ लोग करते हैं ताकि उनको जो है बेनिफिट मिलता है तो जो गारी का ओनर होता है अगर वो अपना इंस्वरंस से लेते हैं इस इंस्वरंस के साथ और किसी भी तरीकी का एक्सिदेंट होता है तो उन तो यही करता हूं कि जितने भी लोग करा है जरूर 3700 रुपे के कारण आपको पंदर लाग का मिलना क्यों नहीं ले बिल्कुल लेना चाहिए तो उसको आइड करने के लिए आपको यहाँ पर देखेगा तो उनका भी इंस्रेंट आप लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं उसके लिए आपको यहाँ पे देख सकते हैं अप्शन लिखा हुआ है पीए कवर पोर पेड्राइबर इस पर किलिक करेंगे थापसे पूछेगा कि इसका एक लाग का लेंगे या दो लाग का लेंगे तो आप लेना है यह तो आप ले सकते हैं मैं यहाँ चीज़े आड किया हूं और इसको एक किलिक कर दे लाहा हूं आपको उसका benefit मिल जाता है तो क्यों नहीं ले देख सकते हैं कि लिखा हुआ कि लिएक थर्ड पार्टी इसमें है पीए यहां पर देखने को देखने को मिल जाएगा यह सारे चीज़ जो है इसमें भी एड हो गया है तो आप यहां पर देख सकते हैं थो रेट है और बढ़ गया है पहले 8300 करीब में था अब 8700 हो गया तो यह सब थोड़ा सा चेंज हो जाता है अब माल लिजिए कि आपने इसमें स इसी का कर रहा हूं कि यह लिम्टेट थार्ट पाटी इस पर मैं किली कर दे रहा हूं अब आपको यहां पर द्यान अकर जब आप इंस्वरेंस करते हैं आगे तो आपको अगर किसी भी तरीकी परशानी आता है तो आप मेरे नीचे दिया हुए कॉमेंट जो नंबर दिया और आपको बता दूगा कि क्या करना चाहिए नहीं या कोई प्रसानी तो वह भी मैं स्वाल कर दूँगा चलिए मैं आगे बता देता हूं तो जब मैं उस पर इस तरीके से आ जाता है यहां पर गारी आउनर का नाम फिर से पूछा जाएगा तो जो नाम गारी के आर्टी प पर पीडिएफ जाता है और सारा डेटेल इस पर जाता है जो भी आपका email id होगा वह आपको यहां पर email id अपना दे देना है और यहां देने के बाद डेट अबर्थ किसका लिखना है तो जो अनर है मतलब मालिक है उसके अधार काड होगा या कोई भी पेपर होगा उसमें ल फैसा यहां पे सब्सक्राइब यहां पर एड्रेस करके और यहां पर यहां पर पिन कोड आपको पाइब अगर आपको कुछ लगत तो आप इसको कर सकते यहां करने बाद यहां पर कंटेनुव पर किलिक खर देना हैं जब करदे हैं तो यहां पर नॉमनी का नाम पूछा जाता है मतलब यह विव्या है कि अगर आपको घारी आपके साथ कुछ होता है तो आपके अस्थान पर दूसरा ओनर और नॉर कों होगा उसका उसका पास आ अगर पहला मालिक किसी कार्नमस अबलेवल नहीं होता है तो तो उसका नाम आपको यहां पर देना है जिसका भी नाम आप रखना चाहते हैं जिसका नाम आपको यहां पर देना चाहते हैं दे सकते हैं कोई वाइप को बनाता है को बेटा को बनाता है को किसी को बनाता है को का उसका एज लिख देना है continue पर किलिक करते हैं तो इस तरीके से यह डिटेल यहाँ पर पूछा जाता है यहाँ पर रिस्ट्रेशन नमबर मांगा चारा है मतलब कि हमने अर्टियो जो है शुरू में ही सेलेट किया था तो है यहाँ आउना開च कर देता हूं 1234 कर देता हूं कि यहां पर लिखा भाए में आपको नमबर होता गारी कर देता हूंотрमृत QU कंप्लीट ईहां पर लिख देगता chamber यहां पर 06 है तो मैंने नहीं यहां पर गती हैımız इंजन नमबर अ इंजन नमबर देख सकते हुआ है और इस तरीके से नमबर होता है यहां जो भी चीज वह ओगा वह आपको यहां पर इस तरीके से लिख देना है और यहां लिखने के बाद यहां जब आप इंजयन नमबर लिख देते हैं उसका चेचिस नमबर कहा जा रहा तो चेचिस नमबर जो है यहां पर लिखावा होता है आप यहां पर देख सकते हैं कि यहां पर लिखावा है जो नमब बाद नीची आ जाना है यहां पे विखकल री स्टिशंट डेट यह डिफॉल्ट कुछ भी लेडर बेसकित हैसि ताहिस हों की δश मिस्ट जुटे कर रहा हो और तो जो निब्जी सर्थ 14 लिखा वह यहां पे मैंने लिख दिया है यहां करने कब बद Ad previous प्रीवियस पीलोसि नंबर कहा जा रहा है चाल मैं यहां पर इस roads नंबर होगा ओ आपको यहां पे लिक देना है और यहां करने के बाद यहाँ पे सेलेक्ट प्रिवीएस इंसोरेंस पुछा जाता है कि पिछला इंसोरेंस जो था मतलब जो अभी एक्सपायर होने वाला है या इस करते हैं तो यहाँ पे जिस कंपनी से आप करवाते हैं उस कंपनी का नाम आपको लिखना होगा मालेजी के HDFC है तो यहां पर आपको HDFC लिख देना है और यहां पर ब्रांच जो भी होगा उस ब्रांच का नाम लिख देना इस तरीके से और अगर नहीं होगा यह लोन पर भी होगा और खतम हो गया होगा तो आपको यह नो पर चुन लेना है और उसके बाद यहां पर भीव समरी पर किल कि कोई जो है गलती न हो जाए इन बात को आप ध्यान रखना है ताकि दोबारा क्रोश से जरूर कर ले यह कर लेंगे तो उसके बाद आपको यहां पर दिखा देगा कि यह जो है टोटल आपको पेमेंट लगने बाला है आठ हजार साथ सो चालिस रुपे का तो आपको क्या कर यहां पर उसका नाम यहां पर एकस्पाइरिंग डेट और सीवी कोड जो कार्ड के पीछे लिखा होता है वह आपको यहां पर देखके पेपर किलिक कर देना है इसी तरह की से क्रेडिट कार्ड यूपी आई नेट वैंकिंग या वोलेट जिससे भी पेमेंट करना चाहते है तो उससे कर सकते कोई दिकत नहीं है चलिए मैं लिजी कि आपके पास ATM कार्ड है तो आपको इस पर किलिक करना है यहां पर जो कार्ड होगा कार्ड नंबर यहां पर लिख देना है यहां पर नाम लिख देना है जो भी नाम होगा और यहां पर एकस्पाइरिंग मन्थ से लि जाएगा और उसके बाद जो आपको policy copy भी मिल जाएगा और यहां पर कुछ चीजे जो मैं बतालता हूं कि किनका policy नहीं मिलेगा और किसका मिल जाएगा जिनका third party होगा उनका तो तुरंत मिल जाएगा अभी ही मतलब payment होते ही तुरंत policy copy download option मिल जाता है आप download कर सकते आपको policy copy मिल जाएगा और प्रिंट कर लेना ओर्जिनल के रूप में काम करेगा दूसरा जिनका policy जो है पिछला expired हो गया होगा और वो लोग first party में कर रहे होंगे उनको जो है वीडियो inspection करना पड़ेगा तो उसके लिए जो है वो inspection होने के बाद ही policy copy मिलेगा अगर ऐसे लोग होंगे और ऐसा कर लेंगे वह हमें नीचे वालन दिये के नंबर पर कॉल करेंगे मैं उनको सारा help कर दूंगा तो बस दो साथ जो है आपको insurance की copy मिलेगा यह वीडियो आप खुद भी मना सकते हैं आप मुझे phone करना मैं बता दूंगा I hope कोई सारी चीस समझ में आ गया होगा कोई confusion हो कोई परिसानी हो तो आप मुझे call कर लेना मैं आपको जरूर बता दूंगा बहुत बहुत धन्यवाद